hello दोस्तों, तो कैसे हो आप? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि pm kisan Samman Nidhi में आधार बैंक सीडिंग को घर बैठे कैसे करोगे, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो आज की इस video को कंप्लीट ज़रूर देखना। अगर आप जब भी अपने स्टेटस को चेक करते हो तो वहां पर आपका दिखाता है कि आधार bank account seeding आपका स्टेटस आपका नो दिखाता है। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही कैसे ही बैंक आधार सीडिंग को कंप्लीट करोगे, आज की इस video में हम आपको बताएंगे। अगर video हमारी आपको पसंद आए तो video को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपको हमारे चैनल पे ऐसी ही video देखने के लिए मिलेंगी। सो गाइज, अगर आपको pm kisan Samman Nidhi से कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें comment बॉक्स में comment करके बता सकते हो। हमने सभी के ऊपर video ऑलरेडी बना दी है, उनका लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर उन सभी video को देख सकते हो। सो गाइज, चलिए आज की इस video को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है। क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद गूगल बार में आपको सर्च करना है NPCI। जैसे आप यहाँ पर NPCI type करते हो, टाइप करने के बाद इसे सर्च करते हो तो आपके सामने जो ऑफिशियली वेबसाइट आपको यहाँ पर लिंक मिल जाता है NPCI का, आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर पहुँच जाते हो। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि हम इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है, ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है कंज्यूमर का। तो जैसे ही आप यहाँ पर कंज्यूमर वाले ऑप्शन पे आओगे तो आपको इस कंज्यूमर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे इस पे क्लिक करते हो तो आपके सामने और ऑप्शन और खुल जाते हैं। तो एक ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाता है भारत आधार सीडिंग इनेबल। तो आपको जो ये वाला ऑप्शन जो मिलता है आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे आप क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद आपके सामने जो अगला पेज है वो कुछ इस तरीके से खुल के आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो। यहाँ पर आपका रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वह खुल के ही आपके सामने यहाँ आ जाता है। अब आपको यहाँ करना क्या है, आपको एंटर your आधार, आपको इस वाले कॉलम में आप अपना आधार नंबर आपको इस वाले कॉलम में डालना है। जिनका भी आप बैंक आधार सीडिंग को करना चाहते हो उनका आपको यहाँ पर आधार नंबर डाल देना है। आधार नंबर डालने के बाद अगला कॉलम जो आता है आपका यहाँ पर सेलेक्ट your bank का, आप किस बैंक में आधार सीडिंग को करना चाहते हो। तो हम यहाँ से अपने पंजाब नेशनल बैंक में आधार सीडिंग को करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना, यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट फॉर आधार के बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाते हैं। आपको यहाँ पर सीडिंग वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने तीन ऑप्शन खुल के आ जाते हैं। आप डी सीडिंग करके अपने आधार को यहाँ से हटा भी सकते हो। तो हम यहाँ पर सीडिंग टाइप वाले ऑप्शन पे आते हैं। यहाँ पर फ्रेश सीडिंग, फ्रेश सीडिंग आपका ये होता है कि आपका आधार सीडिंग कहीं पर भी नहीं हो रखा, बिल्कुल फ्रेश कर रहे हो। दूसरा आपका है मोमेंट वाला, इसमें आप एक से दो बैंकों में अगर आधार सीडिंग रखना चाहते हो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आप अपने आधार सीडिंग को ट्रांसफ़र करना चाहते हो, एक बैंक से दूसरे बैंक में करना चाहते हो तो इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ कर देना है। तो हम फिर बिल्कुल फ्रेश करेंगे, तो हम फ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे इस पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद जो अगला कॉलम आता है आपका अकाउंट नंबर, तो इस वाले कॉलम में आपको अकाउंट नंबर डाल देना है। तो हम अपने पासबुक पे जाके चेक करते हैं और अकाउंट नंबर को इस वाले कॉलम में डाल देते हैं। उसके बाद जो अगला ऑप्शन आता है वह आपका आता है कंफर्म अकाउंट नंबर। तो इस वाले कॉलम में अपने अकाउंट नंबर को दोबारा से इसी कॉलम में डाल देना है। और डालने के बाद गाइज आप जैसे इसमें अपना यहाँ पर अकाउंट नंबर कंफर्म कर दोगे, उसके बाद नीचे की तरफ आओगे, यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पे टिक कर देना है, इस वाले पर भी टिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ जो कैप्चा कोड दिया हुआ है, इस कैप्चा कोड को सेम इसी तरीके से आपको इस वाले कॉलम में फिल कर देना है। तो हम इस कैप्चा कोड को इस वाले कॉलम में फिल कर लेते हैं। फिल करने के बाद आपको यहाँ प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे ही आप यहाँ प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपकी टर्म एंड कंडीशन दिखाएगा, इसे आपको स्क्रॉल करना है। जैसे स्क्रॉल करोगे नीचे की तरफ आओगे, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है एग्री एंड कंटिन्यू, तो आपको इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो गाइज आपके मोबाइल फ़ोन पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी आपका उस नंबर पर जाएगा जो आपके आधार कार्ड से लिंक होगा। तो हम अपने मोबाइल फ़ोन को चेक करते हैं। चेक करने के बाद हमारे पास ओटीपी आ चुका है, तो हम इस ओटीपी को इस वाले कॉलम में यहाँ पे फिल कर देते हैं। तो आपको भी कुछ इसी तरीके से यहाँ फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, जो आपकी रिक्वेस्ट है वह सबमिट हो जाएगी। अब आपको पाँच से दस दिन का वेट करना। वेट करने के बाद आपको चेक करना है कि जो आपने आधार कार्ड लिंक किया था वह हो चुका या नहीं हुआ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ऑप्शन दिखाएगा कि आधार नंबर आपका पहले से ही लिंक है आपका फिनो पेमेंट बैंक में। अगर आप इसे हटा के आप इसमें पंजाब नेशनल बैंक में लिंक करना चाहते हैं तो आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ से अपने जो बैंक है इसे पंजाब में ही हम लिंक करना चाहते हैं, ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद हम अपना यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को दोबारा खोलते हैं, यहाँ पर UIDAI type करते हैं, देखते हैं कि जो हमारा बैंक सीडिंग है वह हमारी हुई है या नहीं हुई। तो हम UIDAI type करेंगे। टाइप करने के बाद इसे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद इस ऑफिशियली लिंक पे क्लिक कर देंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो हम आधार कार्ड की ऑफिशियली वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। वहां पर पहुंचने के बाद हम यहां से आपको इंग्लिश या हिंदी को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप हिंदी इंग्लिश सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पर माई आधार का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड आधार, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पर डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है लॉगिन का, तो आपको इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको इस वाले कॉलम में अपना आधार नंबर डालना है। तो इस वाले कॉलम में हम अपना आधार नंबर डाल देते हैं। आधार नंबर डालने के बाद अगला कॉलम जो होता है वह कैप्चा कोड का होता है, तो आपको इस कैप्चा कोड को इसमें फिल कर देना है। तो सेम इस तरीके से फिल कर देना है। फिल करने के बाद लॉगिन विथ ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी और जाएगा। तो आपको अपना मोबाइल फ़ोन चेक करना है। चेक करने के बाद उस ओटीपी को इस वाले कॉलम में फिल कर देना है। तो हमारे पास ओटीपी आ चुका है, तो हम अपने ओटीपी को इस वाले कॉलम में फिल कर देते हैं। फिल करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन वाला ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप इस पोर्टल पर लॉगिन हो चुके हो। तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है गाइज, जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन हो जाओगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आपका बैंक आधार सीडिंग। तो बैंक आधार सीडिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर हमारी जो हमने लिंक किया था वह हमारा यहाँ पर अपडेट हो चुका है। यहाँ पर आपका टाइम भी दिखाएगा कि किस टाइम आपका ये अपडेट हुआ है, हमारा यहाँ पर इस तरीके से आ चुका है। तो इस तरीके से आप अपने pm kisan सम्मान निधि के स्टेटस को 10 से 15 दिन के बाद चेक करोगे तो आपका जो बैंक आधार सीडिंग वाला ऑप्शन था वह आपका वहां पर यस दिखाएगा। तो इस तरीके से आप घर बैठे ही pm kisan सम्मान निधि में अपने बैंक आधार सीडिंग को कर सकते हो। I hope कि ये छोटी सी वीडियो हमारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना।